हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके YouTube channel current affairs logics में। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो का देखिए हमारा टॉपिक है international appointments 2024। 2024 में देखिए जो भी हमारे International Appointments हुए हैं, चाहे वो किसी कंट्री के प्राइम मिनिस्टर हों, प्रेसिडेंट हो, या कहीं भी किसी कंट्री में हमारे इंडिया के एम्बेसडर गए हों, वो सभी क्वेश्चंस आज इस वीडियो में हम कवर करेंगे, क्योंकि एक टॉपिक हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और यही नहीं, सारे इंपॉर्टेंट appointments को हम लोग याद भी करने वाले हैं। जितना ज़्यादा हो सकेंगे हम लोग आपको बहुत ही आसान ट्रिक से याद भी कराएंगे सभी appointments को, ताकि एग्ज़ाम में और भी ईजी हो जाए उसे याद करना या उस क्वेश्चंस को लगाना। सो चलिए फ्रेंड्स, आज के सेशन को शुरू करते हैं। और अगर सेशन अच्छा लगा है तो प्लीज़ फ्रेंड्स इस सेशन को लाइक और शेयर ज़रूर करेगा। हमने आपके लिए बहुत ज़्यादा हार्डवर्क किया है। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो आपका मोस्ट welcome है, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। और इस वीडियो का पीडीएफ मिल जाएगा आप लोगों को टेलीग्राम चैनल से, current affairs logics नाम से, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया गया है। तो आइए फ्रेंड्स, आज के फर्स्ट क्वेश्चन से शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, Jeremiah Manele has been elected new prime minister of which country? तो ये है जेरेमिया मानले और ये किस देश के नए प्रधानमंत्री चुने गए हैं? तो ये भी हाल ही में अपॉइंट हुए हैं सोलोमन आइलैंड्स के न्यू प्राइम मिनिस्टर। अब देखो इसको याद कैसे करेंगे। सोलोमन आइलैंड से बना लो सोलो। जैसे क-, हर होता है ना कि हमारी लाइफ में हमें एक बार सोलो, सोलो ट्रिप जाने का मन ज़रूर करता है कि सोलो यानी अकेले घूम के आए, लाइफ एंजॉय करें, दुनिया देखें, एक्सपीरियंस लें। तो सोलो जाने का एक्सपीरियंस का मन भी हमारा ज़रूर करता है। तो मन से मानले हो गया, सोलो से बन गया हमारा सोलोमन आइलैंड। अच्छा, सोलोमन आइलैंड आप देख सकते हैं पैसिफिक ओशन में यहाँ एक छोटा सा आइलैंड आपको दिख रहा है, ये सोलोमन आइलैंड है। कैपिटल है यहाँ की होनियारा, करेंसी है सोलोमन आइलैंड्स डॉलर। क्लियर है फ्रेंड्स, अच्छी ट्रिक लगी। चलिए तो नेक्स्ट बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। Next question is, who has been appointed as a first woman prime minister of Congo? Congo country की पहली महिला प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ये क्वेश्चन तो वैसे भी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि यहाँ पे ये फर्स्ट वुमेन प्राइम मिनिस्टर बनी है और इनका नाम है जूडिथ सुमिनवा तुलुका। कंट्री कौन सी है? कॉन्गो है। तो देखिए आप ऐसा समझिए कि आपके कोई नेबर से आपका कोई फ्रेंड है, वो जूडो में बहुत अच्छा है और उसने जूडो में ना एक तरीके से ब्लैक बेल्ट हासिल कर ली। ब्लैक बेल्ट बहुत अच्छा माना जाता है जूडो में। सो आप उसे क्या कर रहे हैं, कॉन्गो यानी कॉन्ग्रेचुलेशन कर रहे हैं। शॉर्ट में हम कॉन्गो बोल देते हैं। तो जूडो से बन गया जूडिथ और कॉन्ग्रेचुलेशन से बन गया हमारा कॉन्गो। कॉन्गो कंट्री जो है अफ्रीका कॉन्टिनेंट में है, कैपिटल है यहाँ की किंशासा, करेंसी है कोंगोलीज फ्रैंक और प्रेसिडेंट है यहाँ के फेलिक्स शिसेकेदी।
बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Abdel Fattah al Sisi has become the president of which country for the third time. भाई तीसरी बार बनी है तो बार बार इनका नाम देखिए आप लोग न्यूज़ में देख ही रहे होंगे वैसे तो। तो अब्देल फतेह अल सिसी मिस्र यानी इजिप्ट देश के बन गए हैं तीसरी बार प्रेसिडेंट। इसे आप ऐसे याद कर सकते हो, देखिए जब हम किसी काम पे फ़तेह हासिल कर लेते हैं, पहले तो हमें वो काम बहुत ज़्यादा हार्ड लगता है, टफ लगता है, लेकिन जैसे ही आपने उसमें फ़तेह यानी जीत हासिल कर ली तब वो आपको क्या लगता है, ईजी लगता है कि यार ये काम तो ईजी था, मैं वैसे ही इस पर डर रहा था, डर रही थी। तो फ़तेह हासिल करने तो इनके नाम में भी फ़तेह आ रहा है देखिए, और ईजी से हमारा कौन सी कंट्री बन गई, इजिप्ट बन गई। चलिए इजिप्ट को देख लेते हैं। इजिप्ट कैपिटल क्या है यहाँ की, कायरो कैपिटल है, करेंसी है इजिप्टियन पाउंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Peter Pellegrini was elected the new president of which country. So किनका नाम है यहाँ पे, पीटर पेलेग्रिनी का। किस देश के नए राष्ट्रपति ये चुने गए हैं? तो ये बने हैं स्लोवाकिया के नए प्रेसिडेंट। अब देखो इसको हम रिलेट कैसे कर सकते हैं, पेलेग्रिनी में आ रहा है ग्रीनी, ग्रीनी यानी जो ग्रीनरी होती है उसको आप ग्रीनरी से कनेक्ट करो कि आजकल अगर आप देखो तो धीरे धीरे करके यानी स्लो स्लो करके जो ग्रीनरी है वो धीरे धीरे ख़त्म होती जा रही है, क्योंकि पॉपुलेशन बहुत बढ़ रही है, लोग बढ़ रहे हैं और रेजिडेंस एरिया बढ़ रहा है, तो पेड़ काटे जा रहे हैं बहुत बड़ी मात्रा में। ये तो देखिए जनरली प्रॉब्लम आजकल देखें तो चल रही है, तो धीरे धीरे करके जो ग्रीनरी है वो ख़त्म हो रही है। तो धीरे को कहते हैं हम इंग्लिश में स्लो, स्लो से हमारा बन गया स्लोवाकिया और ग्रीनरी, ग्रीनी से बन गया हमारा पीटर पेलेग्रिनी। स्लोवाकिया की बात करते हैं फ्रेंड्स, तो कैपिटल क्या है देखिए यहाँ की, तो यहाँ की कैपिटल है ब्रातिस्लावा और यहाँ पे करेंसी चलती है यूरो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the US India tax forum has appointed whom as the new head of the forum. तो यूएस इंडिया टैक्स फोरम ने किसे फोरम का नया प्रमुख नियुक्त किया है? तो इस फोरम के जो नए हेड है वो अपॉइंट हुए हैं कौन, तरुण बजाज। तो आप इसे याद कैसे रखेंगे, आप इसको इस तरह से याद कर सकते हो कि आप देखिए ऐसे इमेजिन करो कि इंडिया से ना यूएस में क्या भेजना है, टैक्स का फोरम भेजना है, तो इससे थोड़ा सा ये रिलेट हो गया पूरा हमारा। और उसके लिए आप क्या कर रहे हो, तो जब टैक्स का एक फॉर्म भेजना है तो उसके लिए आप क्या कर रहे हो, तार भेज रहे हो, यानी आप तार एक तरीके से संदेश की तरह हम इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं, तो हम वहाँ पे संदेश भेज रहे हैं, तो तार भेज रहे हैं यानी तार से हो गया तरुण बजाज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who will take charge as Britain's first women high commissioner to India. So Bharat में ब्रिटेन की पहली महिला उच्चायुक्त के रूप में कार्यभार कौन संभालेंगी? So first women high commissioner appoint होंगी लिंडी कैमरून।
और लिंडी कैमरून जो है किन को रिप्लेस करेंगी तो मिस्टर एलेक्स एलिस की जगह पर ये अपॉइंट होंगी। इसके बाद देखिए who has been elected as a chairman of Senate of Pakistan. Pakistan की सीनेट के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया? The right answer is Yusuf Raza Gilani को। इसको आप ऐसे देखो याद कर लो, सीनेट से सीनियर ऐसा रिप्रेजेंट कर लो कि पाकिस्तान के जो ना सीनियर्स हैं वो आजकल बहुत ज़्यादा ना खफा चल रही है, वो मतलब एक तरीके से उनको राज़ी करना बहुत ज़्यादा आजकल मुश्किल हो गया कि बहुत ज़्यादा खफा चल रहे हैं। तो रज़ी से रज़ा, खफा यानी गिलानी से भी आप ले सकते हो, तो यूसुफ रज़ा गिलानी सीनियर से सीनेट बना लेना, क्योंकि सीनेट हम ट्रिक में यूज़ नहीं कर पाएंगे तो हमने उसको सीनियर जो है रिप्रेजेंट कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who has been appointed as a prime minister of Iceland. Iceland देश के प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इस पद पर अपॉइंट हुए हैं बजरनी बेनेडिक्सन। इसको कैसे याद रखेंगे? देखिए बेनेडिक्सन में सन आ रहा है, एस यू एन वाला सन ले लीजिए कि सूरज जब बहुत ज़्यादा गर्मी देता है तो हमें क्या मन करता है कि ठंडा ठंडा कुछ पीने का, कुछ बर्फ़ जैसा लेने का, तो बर्फ़ यानी आइस, मन करता है कि कुछ ठंडा मिल जाए पीने के लिए, आइस मिल जाए, मज़ा आ जाएगा सन की गर्मी में। तो सन से बेनेडिक्सन हो गया। आइसलैंड बात करें तो कैपिटल देखिए यहाँ की रेक्जोविक है, करेंसी है आइसलैंडिक क्रोना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Sheikh Ahmad Abdullah Al Ahmad Al Sabah appointed the new prime minister of which country. तो शेख अहमद अब्दुल्ला अल अहमद अल सबा ये फ्रेंड्स नए प्रधानमंत्री बने हैं कौन से देश के? कुवैत देश के। तो जो शेख्स होते हैं ना उनको कुवैत यानी वेट, वेट करना बिल्कुल पसंद नहीं है, इस तरह से आप इसको याद रखें। कुवैत की बात करें तो कैपिटल कुवैत सिटी है, करेंसी है यहाँ की कुवैती दिनार। अगला क्वेश्चन है, who will take oath as a next prime minister of Singapore. Singapore के अगले प्रधानमंत्री के रूप में शपथ कौन लेंगे? तो नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर सिंगापुर के होंगे लॉरेंस वोंग। इसको याद ऐसे कर सकते हो कि लॉरेंस से लॉ बना लो, लॉ मतलब कानून, कि जो हमारा कानून है वो हमें सिंगिंग करने की पूरी आज़ादी देता है, तो सिंगिंग और पूरी से बन गया हमारा सिंगापुर। सिंगापुर जो है यहाँ की कैपिटल सिंगापुर सिटी है और करेंसी क्या है फ्रेंड्स? Singapore dollar. क्लियर है फ्रेंड्स यहाँ तक? चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन की। The International Monetary Fund's Executive Board selected economist Kristalina Georgieva to serve as a MD for second five year term. Simple भाषा में बात करें तो क्रिस्टलिना जॉर्जीवा को इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का दोबारा से मैनेजिंग डायरेक्टर नियुक्त किया है दूसरे कार्यकाल के लिए। किस कंट्री से हैं ये? तो क्रिस्टलिना जॉर्जीवा बिलोंग करती हैं बुल्गारिया से।
तो इसको ऐसे याद कर लो, क्रिस्टलिना से क्रिस्टल बना लो कि आपके पास अगर क्रिस्टल्स बहुत सारे हैं, क्रिस्टल्स में देखिए कुछ भी हो सकता है, डायमंड्स की हम बात कर सकते हैं या कोई अच्छा बहुत यूनिक क्रिस्टल की बात करें तो अगर आपके पास मनी बहुत है, मॉनेटरी फंड से, तो देखिए मनी ही हम रिप्रेजेंट कर पाएंगे। तो अगर आपके पास मनी बहुत ज़्यादा है तो आप बहुत ज़्यादा क्रिस्टल्स को खरीद सकते हैं और क्रिस्टल से याद होगा क्रिस्टलिना। बात करते हैं इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की, तो इसकी फॉर्मेशन हुई थी देखिए 1945 में, हेडक्वार्टर्स का वॉशिंगटन डीसी में है। मैनेजिंग डायरेक्टर अगेन अपॉइंट हुई है क्रिस्टेलिना जॉर्जीवा। इसकी पहली डेप्यूटी मैनेजिंग डायरेक्टर थी गीता गोपीनाथ। चीफ इकोनॉमिस्ट हैं पियरे ओलिवर गौरिकनाथ जो कि फ्रांस से हैं। मेंबर्स कितने हैं इसके? 190। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, ब्रह्म कुमारी किस कंट्री के बने हैं नेक्स्ट एम्बेसडर? तो इंडिया में मतलब इंडिया के एम्बेसडर बने हैं किस कंट्री में? तो इनको भेजा गया है देखिए कौन से देश में, जिम्बाब्वे देश में। तो अब हम इसको इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, ब्रह्म कुमार को जिम्बाब्वे से रिप्रेजेंट कर लेते हैं। तो जिम्बाब्वे से जिम बना लो कि जब लोग जिम जाते हैं ना तो उनके मन में एक भ्रम क्या रहता है कि भैया दो तीन दिन जिम करके ही वो पतले हो जाएं। तो इस भ्रम में ना रहें, जब आप बहुत अच्छे से मेहनत करेंगे तब जाके आपको रिज़ल्ट मिलेगा। ऐसा नहीं कि दो चार दिन या एक हफ्ते से ही आपको ये रिज़ल्ट मिल जाएगा। तो इस भ्रम में ना रहें, भ्रम से ब्रह्म कुमार और जिम से जिम्बाब्वे हो गया। ब्रह्म कुमार जो हैं ये 2005 बैच के इंडियन फॉरेन सर्विस ऑफिसर हैं। जिम्बाब्वे की कैपिटल हरारे है, करेंसी है यूएस डॉलर, प्रेसिडेंट है यहाँ की इमरसन मंगांगवा। अगला क्वेश्चन देखिए, इशाक डार ये किस कंट्री के डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर नियुक्त हुए हैं? इशाक डार जो है इनको उप प्रधानमंत्री बनाया गया है पाकिस्तान देश का। तो ये पाकिस्तान के बने हैं डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर। तो आप इसको ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हो कि पाकिस्तान के जो प्रधानमंत्री हैं उनकी डोर से डोर मिलाकर ये चलेंगे, क्योंकि डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर हो गए। ठीक है, तो डोर से डोर यानी इशाक डार। पाकिस्तान की बात करते हैं, कैपिटल इस्लामाबाद है, करेंसी है पाकिस्तानी रूपी, प्रेसिडेंट है यहाँ के आसिफ अली जरदारी, प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ। अगला क्वेश्चन आ जाता है कि आसिफ अली जरदारी ये पाकिस्तान के कौन से नंबर के राष्ट्रपति के रूप में इन्होंने शपथ ली है? सो आसिफ अली जरदारी जो है पाकिस्तान के फोर्टीन्थ नंबर के जो हैं ये प्रेसिडेंट नियुक्त हुए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Mohammad Mustafa has been elected new prime minister of which country? Mohammad Mustafa को किस देश का नया प्रधानमंत्री चुना गया है? तो ये बने हैं फ़लस्तीन यानी फ़लस्तीनी के नए प्राइम मिनिस्टर। इसको देखिए कैसे याद रख सकते हो, मोहम्मद मुस्तफ़ा, मुस्तफ़ा से मस्त बना लीजिए, मस्त। कई बार ऐसा हमारा मन करता है कि कुछ भी काम ना करें, बस पड़े रहकर क्या रहें, मस्त रहें बस। तो पड़े यानी पड़े से पले बना लीजिए यानी फ़लस्तीन, और मस्त रहने से हो गया मुस्तफ़ा।
और पैलेस्टीन के जो प्रेसिडेंट हैं मोहम्मद अब्बास, उन्होंने इन्हें नियुक्त किया है, इन्होंने रिप्लेस किया है मोहम्मद शताये को। इसके बाद है अगला question, Prabowo Subianto has been elected the new president of which country. इनका नाम है प्रबावो सुबियांतो, किस देश के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं? तो ये अपॉइंट हुए हैं इंडोनेशिया के नए राष्ट्रपति। तो देखिए मॉर्निंग टाइम यानी जब हम सुबह की बात करते हैं, सुबियांतो से क्या बना लो, सुबह बना लीजिए कि सुबह सुबह ना हमें जो जितने भी इंडोर प्लांट्स हैं उनको पानी देना चाहिए, मतलब बाहर के प्लांट्स के साथ साथ हमें इंडोर वाले प्लांट्स को भी अच्छे से सुबह सुबह पानी देना चाहिए। तो इंडोर से हमारा इंडोनेशिया हो गया, सुबह से हो गया प्रबावो सुबियांतो। इंडोनेशिया की कैपिटल है देखिए जकार्ता, करेंसी है यहाँ की इंडोनेशियन रुपया। नेक्स्ट बात करते हैं who became the youngest prime minister of Ireland. So देखिए आयरलैंड के ये बने हैं सबसे युवा प्रधानमंत्री और इनका नाम है साइमन हैरिस। साइमन हैरिस ने इससे पहले एक, अ, प्रीवियस रिकॉर्ड था लियो वरादकर के नाम, ये प्राइम मिनिस्टर बने थे 2017 में, तो लियो वरादकर का भी रिकॉर्ड इन्होंने ब्रेक कर दिया। आइसलैंड की कैपिटल डबलिन है, करेंसी है यहाँ की यूरो, प्रेसिडेंट है यहाँ के Michael D Higgins. Next question की बात करते हैं, Soumendu Bagchi has been appointed as India's next envoy to which country. Simple भाषा में बात करें कि सोमेंदु बागची को भारत का अगला दूत किस कंट्री में नियुक्त किया है, तो इन्हें भेजा गया है कौन से देश में, इराक देश में। इसे कैसे याद रखेंगे, देखो बागची से बाग बना लीजिए कि आपने अचानक से बाग में याक देख लिया है ना, याक एक एनिमल है देखिए, और आपने देख लिया और आप डर गए है ना, तो याक और इराक ये दोनों ही राइम कर रहे हैं वर्ड, दोनों की साउंड एक जैसी, इसलिए हमने इसको इस तरह से रिप्रेजेंट किया है। तो बाग में याक देखने से आप डर गए, याक यानी इराक। सुमेंदु बागची जो है 1993 बैच के जो है इंडियन फॉरेन सर्विस ऑफिसर हैं। चलिए नेक्स्ट बात करें, सीनियर डिप्लोमेट अभय ठाकुर की बात करते हैं, तो ये इंडिया के नेक्स्ट एनवॉय किस कंट्री में नियुक्त हुए हैं? अभय ठाकुर को कौन सी कंट्री में भेजा गया है? तो ये गए हैं म्यांमार देश में। कौन? अभय ठाकुर। सो आप ऐसा रिप्रेजेंट करें कि जो ठाकुर होते हैं ना वो अपने साथ में म्यान रखते हैं, मतलब एक छोटा सा चाकू आप कह सकते हैं, तो वो अपने साथ रखते हैं, एक तरीके से उनकी शान का ये प्रतीक होता है। तो इस तरह से बस हमने खाली ट्रिक बनाने के लिए इसे रिलेट किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीताराम मीणा ये अगली नेक्स्ट एम्बेसडर जो है किस कंट्री में अपॉइंट हुई हैं? सीताराम मीणा को देखिए भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया है नाइजर देश में।
तो इसको आप याद कैसे करेंगे? देखिए बहुत इजी ट्रिक है। सीता राम जी की हम यहाँ पे ले लेते हैं हिंट। तो अगर सीता राम जी की बात करें, अगर वो एक दूसरे को देखे भी ना, नाइज़र यानी ना भी अगर नज़र आए एक दूसरे को, तब भी उनका प्यार जो है वो बहुत ज़्यादा मतलब एक तरीके से आपके साथ अमर है, हमेशा बना रहेगा। जैसे सीता का जी का जब हरण हो गया था तो कितना टाइम था जब राम जी ने सीता जी को नहीं देखा था, तब भी उनका प्यार कम नहीं हुआ था। तो नज़र से बना लीजिए नाइज़र। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Azali Assoumani has been re elected as a president of which country? Azali Assoumani को किस देश के राष्ट्रपति के रूप में फिर से चुना गया है? तो ये अपॉइंट हुए हैं कोमोरोस देश के प्रेसिडेंट। कोमोरोस देश जो है फ्रेंड्स, यहाँ की बात करें तो ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट में है, कैपिटल है यहाँ की मोरोनी, करेंसी है कोमोरियन फ्रैंक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, name the billionaire from the southern state of Johor who has been appointed Malaysia seventeenth king. Simple बात यहाँ पे करते हैं, मलेशिया के देखिए सत्रहवें राजा कौन नियुक्त हुए हैं? राइट आंसर है यहाँ पे सुल्तान इब्राहिम इस्कंदर। सुब्राहिम जो सुल्तान इब्राहिम इस्कंदर हैं, देखिए उन्होंने सक्सीड किया है अल सुल्तान अब्दुल्ला सुल्तान अहमद शाह, तो इनकी जगह पर ये बने हैं नए किंग। मलेशिया की कैपिटल जो है कुआलालंपुर है, करेंसी है मलेशियन रिंगेट। इसके बाद है next question, president Nayib Bukele has re elected as a president of which country? राष्ट्रपति देखिए नायब बुकले किस देश के राष्ट्रपति के रूप में पुनः निर्वाचित हुए हैं? तो ये बने हैं एल सल्वाडोर के फिर से प्रेसिडेंट। आजकल अगर हम देखें तो डोर, डोर यानी दरवाजे की हम यहाँ पे बात कर लेते हैं, तो दरवाजे के भी बहुत ज़्यादा नायाब नायाब डिज़ाइन आने लगी हैं, यानी बहुत यूनिक डिज़ाइन आने लगी हैं। तो नायाब से क्या बन गया? नायब बुकले। एल सल्वाडोर की कैपिटल की बात करें तो सेल सल्वाडोर यहाँ की कैपिटल है, करेंसी चलती है यहाँ पे बिटकॉइन या US dollar. Next question, Ahmed Abd bin Mubarak has been elected the new prime minister of which country? Ahmed Abd bin Mubarak जो हैं ये नए प्रधानमंत्री चुने गए हैं जिम किस देश के? सॉरी येमेन देश की। तो यमन देश के बने हैं ये नए प्राइम मिनिस्टर। तो आप इसको कैसे याद रख सकते हो? देखिए येमेन से यम बना लो कि यम जो है ना वो बिन बुलाए ही आ जाते हैं, इसलिए हमेशा अपने ऊपर ध्यान रखें। तो बिन यहाँ पे इनके नाम में आ रहा है, इस तरह से याद रख सकते हैं। येमेन देश जो है कैपिटल देखिए क्या है येमेन देश की सना और करेंसी है येमेनी रियाल। अगला क्वेश्चन है Olzhas Bektenov has been appointed the new prime minister of which country? तो ओल्जाज बेक्तेनोव ये बने हैं फ्रेंड्स किस देश के नए प्रधानमंत्री? आंसर है कजाकिस्तान की।
तो इसको सिंपल ऐसे याद कर लीजिए कि जो कजाकिस्तान देश है ना, वो हमेशा किसी ना किसी चीज़ों में उलझा रहता है, तो उलझा से बनाएंगे हम ओल्झास। कजाकिस्तान जो है फ्रेंड्स, कैपिटल यहाँ की अस्ताना है, करेंसी है यहाँ की कजाकिस्तानी टेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है former prime minister Alexander Stubb. तो ये यहाँ के पहले प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं, लेकिन अब ये यहाँ के बने हैं प्रेसिडेंट। तो अलेक्जेंडर स्टब को किस देश का राष्ट्रपति चुना गया है? तो ये बने हैं फिनलैंड देश के नए प्रेसिडेंट। नाम क्या है इनका? अलेक्जेंडर स्टब। देखिए फिनलैंड से फिन से बना लीजिए फन, फन से हम इसको याद रख सकते हैं कि टब में, जैसे आप टब में जो है बात करते हैं तो टब में नहाने में ना बहुत ज़्यादा क्या फन, मज़ा आता है, बहुत ज़्यादा फन करते हैं हम, तो टब से स्टब बन जाएगा। फिनलैंड जो है फ्रेंड्स, यहाँ की कैपिटल हेलसिंकी है, करेंसी है यहाँ पे यूरो। नेक्स्ट प्रबावो सुबियांतो, अच्छा ये हमने पढ़ लिया है, ये इंडोनेशिया के फ्रेंड्स बने हैं राष्ट्रपति। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं senior PML N leader Maryam Nawaz has become the first ever woman prime woman chief minister of which province in Pakistan. तो ये पाकिस्तान के देखिए किस प्रांत की पहली महिला मुख्यमंत्री बनी, उनका नाम याद रखेंगे मरियम नवाज़। ये बनी है पाकिस्तान का जो पंजाब देखिए प्रोविंस है वहाँ की बनी है ये पहली महिला मुख्यमंत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है फेलिक्स त्शिसेकेदी, ये अभी री इलेक्ट हुए हैं कॉन्गो के president. What is the currency of Congo? तो कॉन्गो की करेंसी क्या है? तो यहाँ की करेंसी है फ्रेंड्स फ्रैंक कॉन्गोलीज, फ्रैंक यहाँ की करेंसी है और यहाँ की कैपिटल क्या है? किंशासा यहाँ की कैपिटल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who has been appointed as a new defence minister of China? तो चाइना के नए रक्षा मंत्री कौन नियुक्त हुए हैं? Right answer is Dong Jun. अगला क्वेश्चन है Nadia Calvino has been appointed as a president of the European Investment Bank, she is from which country? Nadia Calvino बात करें तो ये यूरोपीय निवेश बैंक की अध्यक्ष देखिए नियुक्त हुई हैं, ठीक है। नादिया कैल्विनो किस कंट्री से हैं? तो ये बिलोंग करती हैं स्पेन कंट्री से। तो ये यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक की एट्थ जो है प्रेसिडेंट बनी है और पहली वुमेन अपॉइंट हुई हैं जो कि इस इंस्टीट्यूशन को लीड करेंगी। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है Tshering Tobgay became which country's prime minister for the second time? दूसरी बार ये प्रधानमंत्री बने हैं किस देश के? तो शेरिंग टोबगे बने हैं दूसरी बार भूटान देश के प्राइम मिनिस्टर। तो आप इसको ऐसे याद कर सकते हो, देखिए भूटान से भूत बना लीजिए कि भूत जो है ना आजकल शहर के लोगों को भी बहुत ज़्यादा परेशान करने लगे, डराने लगे हैं, तो शहर से बनेगा शेयरिंग। भूटान जो है यहाँ की कैपिटल थिम्पू है, करेंसी है यहाँ की नगुलट्रम। ये देख सकते हैं भूटान जो है फ्रेंड्स यहाँ पे लोकेटेड है भूटान।
इसके बाद देखिए जनवरी 2024 में विलियम लाई जो है किस कंट्री के प्रेसिडेंट चुने गए हैं? तो विलियम लाई अपॉइंट हुए हैं ताइवान देश के राष्ट्रपति। तो देखिए विलियम लाई के नाम में आ रहा है लाई और ताइवान में आ रहा है ताई, तो लाई ताई दोनों वर्ड्स जो है वो राइम कर रहे हैं। विलियम लाई का इनका एक और नाम है लाई चेंगते, इनकी पार्टी है डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी। इसके बाद देखिए next question, Bernardo Arevalo was sworn in a president of which country? So Bernardo Arevalo जो है इन्होंने शपथ ली है ग्वाटेमाला देश के राष्ट्रपति के रूप में। फ्रेंड्स यहाँ बात करते हैं ग्वाटेमाला कंट्री की, तो ग्वाटेमाला जो है फ्रेंड्स ये नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट में है। कैपिटल है यहाँ की ग्वाटेमाला सिटी, करेंसी है यहाँ की क्वेट्जल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Andry Rajoelina re elected as a president of which country? So ये फ्रेंड्स जो है मेडागास्कर के दोबारा से राष्ट्रपति चुने गए हैं एंड्री राजोलिना। कई बार आपने देखा होगा कि जब आप किसी जगह पर एंट्री करते हैं, जैसे वही वहाँ पे अगर मान लीजिए बहुत ज़्यादा लाइन लगी, क्यू लगी है और आपको एंट्री करनी है, तो बहुत ज़्यादा लोग उसमें मैड हो जाते हैं, पर बहुत ज़्यादा लोग लड़ने भी लगते हैं कि आप लाइन में नहीं चल रहे, आगे पीछे ऐसा कर रहे, तो लोग मैड हो जाते हैं कई बार एंट्री करने पे। सो मैड से मेडागास्कर हो गया और एंट्री से एंट्री हो गया। मेडागास्कर जो है कैपिटल है यहाँ की अंटानारिवो, करेंसी जो है फ्रेंड्स यहाँ की है एरिएरी। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे सभी इंटरनेशनल अपॉइंटमेंट जो कि 2024 के हैं और मैं आशा करती हूँ कि आपको ये अच्छे से याद भी हो गए होंगे। अब आपका एक क्विक टेस्ट ले लेते हैं। इसी वीडियो से हम एक क्वेश्चन यहाँ पे ले रहे हैं। तो क्वेश्चन क्या है देखिए, सोमेंदु बागची इंडिया के नेक्स्ट एनवॉय किस कंट्री में नियुक्त हुए हैं? हिंदी में बात करें, सोमेंदु बागची को किस देश में भारत का अगला दूत नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर आप हमें फ्रेंड जल्दी से कमेंट करके बताएं। और इसमें हमने आपको एक ट्रिक भी बताई थी, अगर तो अगर आपको वो ट्रिक याद है तो आपको ये अच्छे से आंसर भी याद ज़रूर होगा। तो चलिए फ्रेंड्स इस वीडियो को हम यहाँ पे एंड करते हैं। वीडियो का पीडीएफ टेलीग्राम चैनल से ले लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं या फिर आप टेलीग्राम पर सर्च भी कर सकते हैं Current Affairs Logics नाम से। तो ऐसे ही इंपॉर्टेंट सेशन में हम आपके नाम से फिर मिलेंगे और भी बेहतरीन बेहतरीन वीडियो आपके लिए लेके आते रहेंगे। Thank you so much for watching this video.